आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, सो यहाँ पे हमें वर्ड दिया गया है और हमें जो ऑपोजिट वर्ड है इसका चूज़ करना है। वर्ड है आपका स्टिंगी। स्टिंगे का मतलब क्या होता है? ये सबसे पहले एक तरीके का एडजेक्टिव है, राइट right. इसका मतलब होता है कि जो पर्सन काफ़ी ज़्यादा कह लो कंजूस होता है ना, और मनी नहीं देना चाहता, अनविलिंग टू गिव, राइट, उसको आप रिप्रेजेंट करने के लिए इस वर्ड का इस्तेमाल करते हो। तो हम लिख सकते हैं unwilling to give money, right. तो यहाँ पे ऑपोजिट वर्ड बोला गया, यहाँ पे पहले ही ऑप्शन में इसका ऑपोजिट वर्ड पड़ा है जनरस। जनरस का मतलब क्या होता है? एकदम ही ऑपोजिट है। ये वो पर्सन होता है जो काफ़ी ज़्यादा हेल्प हेल्पफुल हेल्पफुल होता है और काफ़ी ज़्यादा कह लो कि मनी देने के लिए आपका तैयार रहता है। ये भी एक तरीके का एडजेक्टिव है, happy to give more money, right. तो यहाँ पे generous will be the right answer. उसी तरीके से प्रूडेंट का मतलब क्या होता है? प्रूडेंट एक तरीके का एडजेक्टिव है, राइट। इसका मतलब होता है कि आप कह लो जैसे कि काफ़ी ज़्यादा आप केयर शो करते हो किसी के लिए, शोइंग केयर, राइट। उसी तरीके से जब आप थ्रिफ्टी के बारे में बात करते हो, थ्रिफ्टी क्या, ये एक तरीके का एडजेक्टिव है, ये उस पर्सन के लिए रिप्रेजेंट करता है जो बहुत ही केयरफुली मनी को एक तरीके से इस्तेमाल करता है, राइट। तो यहाँ पर बाकी सारे शब्द तो नहीं रिलेट हो रहे, तो आंसर जो हमारा ए ही आएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।